आज हम लोग इस वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करेंगे। बहुत ही कंट्रोवर्शियल टॉपिक है और लगातार इस पे डिबेट होता रहा है कि खाने में कौन सा तेल यदि इस्तेमाल किया जाए तो वो हमारे स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होगा। तो खाने में जो तेल की उपयोगिता है तो उसमें बहुत सारे तेल अलग-अलग सोसाइटी के हिसाब से, अलग-अलग रीजन के हिसाब से वेरी करता है। लोग तमाम तरह के तेल इस्तेमाल करते हैं, जिसमें कि जैसे यदि आप यूपी बिहार के रीजन में चले जाएं तो यहाँ पर mustard ऑयल काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। जो साउथ इंडियन रीजन है वहाँ पे कोकोनट ऑयल यूज़ किया जाता है। इसी तरह से अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तेल इस्तेमाल किया जाता है और सभी लोग अपने अपने तेल को लेकर के गुणगान करते हुए पाए जाते हैं कि ये तेल बहुत अच्छा है, बहुत प्योर है। तो वो ऐसे ही है कि, कि चारों तरफ कन्फ्यूजन है तेल को लेकर के, कि कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन है, सोल्यूशन का कुछ पता नहीं, और जो सोल्यूशन मिला तो क्वेश्चन का पता नहीं। जो फेमस डायलॉग है एकदम वो बिल्कुल यहाँ के सिनेरियो में बिल्कुल सही सूट करती है। तो जो तेल का जो हम लोग तेल इस्तेमाल करते हैं उसमें हेल्थ से संबंधित कुछ कंपोनेंट के बारे में हम लोग बात करेंगे, उसके बाद चीज़ें और क्लियर होती जाएंगी। तो जो भी तेल हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो उसमें जो हेल्थ पर्सपेक्टिव से उसके अंदर सैचुरेटेड फैटी एसिड होती हैं। तो सैचुरेटेड फैटी, फैटी एसिड्स में शॉर्ट चेन, मीडियम चेन और long chain saturated fatty acid हो सकती हैं। मूफा, एम यू एफ ए हो सकती है, मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। और इसी तरह से पूफा, पूफा मतलब पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। और जो एक अलग कंपोनेंट होता है वो होता है ट्रांस फैटी एसिड। तो ये मुख्यतः चार कंपोनेंट होते हैं और इन्हीं के प्रपोर्शन के आधार पे तेल की गुणवत्ता डिसाइड की जाएगी। तो एज जनरल जो अभी तक वैज्ञानिक प्रमाण उपलब्ध हैं, तो वो प्रमाण जो हम लोग जिस आर्टिकल जो वैज्ञानिक रिसर्च है जिसको हम लोग कोट कर रहे हैं वो एक रिसर्च पेपर है, उसको हम लोग कोट कर रहे हैं। तो ये जो रिसर्च पेपर है ये इंडियन रिसर्च सोसाइटी में पब्लिश की गई है और डॉक्टर मनचंदा, एस सी मनचंदा ने एक आर्टिकल पब्लिश किया है और इंडियन कंटेक्स्ट में इसके बारे में उन्होंने बात किया है। इनमें इन्होंने तमाम तरह के जो भी ऑयल मौजूद हैं तो उनके बारे में डिस्कस किया है। तमाम तरह के ऑयल में क्या-क्या कंपोनेंट उपलब्ध हैं उसके बारे में इन्होंने डिस्कस किया है। तो इसमें मोटे-मोटे अर्थों में यदि समझा जाए तो जो long chain saturated fatty acid है वो देखा गया है कि स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक है और हार्ट के हेल्थ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह है। अभी हम लोग देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा हार्ट अटैक के केसेस देखने को मिल रहा है, कम उम्र के लोगों में भी देखने को मिल जा रहा है, बिल्कुल यंग में तो लोग आश्चर्य कर जा रहे हैं कि अरे ऐसे कैसे हो गया, इतना कम एज में कैसे हो गया। तो कभी लोग कोरोना के ऊपर क्लेम कर रहे हैं, कभी लोग बोल रहे हैं कि कोरोना की वैक्सीन की वजह से हो गया, तो कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि ज़्यादा एक्सरसाइज करता था, कम एक्सरसाइज करता था, ज़्यादा फास्ट फूड खाता था। तो तमाम तरह के क्लेम्स मौजूद हैं, लेकिन ओरिजिनल कॉज क्या है वो पता नहीं चल पा रहा है। तो ऐसे कंडीशन में हमें जितने भी हेल्दी हैबिट्स हैं, जो हेल्दी हैबिट्स हैं, हेल्दी एविडेंसेस हैं, उनको फॉलो करना होगा। उन चीज़ को यदि फॉलो किया जाए तो डेफिनेटिवली कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा। तो जो long chain saturated fatty acid है वो रिसर्च में ये पाया गया कि वो सबसे ज़्यादा नुकसानदेह कंपोनेंट में से एक कंपोनेंट है। इसी तरह से ट्रांस फैटी एसिड जो है, ट्रांस फैटी एसिड वो, वो भी बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह है, बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह है। ट्रांस फैटी एसिड को जितने भी नुकसानदेह कंपोनेंट हैं उसमें सबसे ज़्यादा नुकसानदेह इसी चीज़ को पाया गया है, ट्रांस फैटी एसिड को। और जो फायदेमंद है उसमें मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है and PUFA poly unsaturated fatty acid है। तो जो हमारे पास हमारे देश में जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले तेल हैं उसमें सरसों का तेल है सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, कोकोनट ऑयल यूज़ किया जाता है और अब धीरे-धीरे तमाम साइट्स पे एडवर्टाइजमेंट के थ्रू Refined Oil यूज़ किए जाते हैं। तो Refined Oil में तमाम तरह के तेल हैं, सनफ्लावर ऑयल, सैफ्लावर ऑयल, सोयाबीन का तेल, मिक्सचर वाले तेल, राइस ब्राउन ऑयल, तो ये सब Refined Oil में भी मौजूद है। और जो कन्वेंशनल ऑयल है जैसे कोकोनट ऑयल, नारियल का तेल, तो उसके भी रिफाइंड वर्जन अब उपलब्ध हैं, तो Refined Oil उनमें भी उपलब्ध हैं। तो जो Refined Oil है उसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा हो हल्ला है कि रिफाइन जो प्रोसेस है वो तेल को ख़राब कर देता है। तो उसके बारे में हम लोग जानेंगे कि Refined Oil क्या है और कोल्ड प्रेस्ड ऑयल क्या है। तो जो कोल्ड प्रेस टेक्निक होती है उसमें हीट का बिना उपयोग किए हुए, हीट की वजह से जो तेल में हो सकने वाले नुकसान हैं वो उसमें नुकसान नहीं होता है, तो उसे कोल्ड प्रेस बोला जाता है। जैसे कि जो साधारण गांव में कोल्हू से तेल निकाला जाता है, हालांकि थोड़ा बहुत हीट उसमें भी जनरेट होता है, लेकिन वो इतना ज़्यादा हीट नहीं होता है कि तेल को डैमेज कर पाए। तो उसको हीट मतलब जो क्रूड पुराने मेथड हैं उनको कोल्ड प्रेस मतलब साधारण ऊंचाई से, साधारण प्रेशर से तेल निकाल करके निकाला गया, सिंपल प्रेशर से, तो इसको बोला जाता है कोल्ड प्रेस्ड ऑयल। और जो Refined Oil है उसमें क्या होता है कि तमाम तरह से रिफाइनिंग प्रोसेस की जाती है, तो इसमें अधिकांश तेल को ज़्यादा टेम्परेचर पर रखा जाता है, कभी-कभी टेम्परेचर 270 डिग्री तक भी रखा जाता है। कुछ केमिकल सॉल्वेंट्स भी मिलाए जाते हैं जिससे कि जो इम्प्योरिटीज़ हैं तेल की वो निकल सकें, बाहर निकाली जा सकें। लेकिन जब आप टेम्परेचर तेल का ज़्यादा रखते हैं तो उस कंडीशन में जो इम्पॉर्टेंट हेल्पफुल कंपोनेंट हैं वो चीज़ नुकसान कर जाता है, वो चीज़ ख़त्म हो जाता है, ख़राब हो जाता है, जो इम्पॉर्टेंट हेल्पफुल। और तेल जो होता है उसके अंदर ट्रांस फैटी एसिड ज़्यादा बन जाता है, तो इसीलिए कन्वेंशनली Refined Oil जो है वो नुकसानदेह माने गए हैं आपके हार्ट के लिए, विशेष करके जो Refined Oil है वो आपके हार्ट के लिए नुकसानदेह माने गए हैं। इसी वजह से, क्योंकि रिफाइनिंग की जो प्रोसेस है उसमें ज़्यादा तापमान का उपयोग किया जाता है और तमाम तरह के केमिकल सॉल्वेंट्स यूज़ किए जाते हैं, लेकिन केमिकल सॉल्वेंट्स जो हैं वो इस प्रोसेस में हटा भी लिए जाते हैं। तो इस वजह से जो Refined Oil है उसमें जब रिसर्च किया गया तो सॉल्वेंट्स नहीं मिला, तो इस वजह से उनकी वजह से हानिकारक हानि भी कम हो जाएगी।
तो जो Refined Oil है वो एक मायने में विलेन साबित हुआ, मतलब कि खराब माना जाने लगा साइंटिस्ट के द्वारा। तो जो आर्टिकल की हम लोग बात कर रहे हैं उसमें भी डॉक्टर ने, रिसर्चर ने Refined Oil को अच्छा तेल के तौर पर नहीं माना है। लेकिन जो रिफाइंड नहीं ऑयल है, जो कोल्ड प्रेस्ड ऑयल है, तो वो कोल्ड प्रेस्ड ऑयल में ऐसा हो सकता है कि इम्प्योरिटीज़ मौजूद हों और जब आप उसको खाना बनाने के लिए इस्तेमाल करें तो हो सके वो इम्प्योरिटीज़ हीट के संपर्क में आकर के कुछ खराब तत्व बनाने लगे। तो अब देखिए कैसे स्टोरी चेंज हो रही है कि जिसको अभी तक ये माना जा रहा है कि कोल्ड प्रेस्ड ऑयल अच्छा है, लेकिन यदि आपने रिफाइनिंग नहीं की, प्रोसेस नहीं किया, तो वो क्या कर सकता है कि जो अनप्रोसेस्ड मटेरियल थे वो हीट के संपर्क में आकर के वो खराब कंपोनेंट में कन्वर्ट हो सकते हैं, जिसके बारे में अभी ठीक ठीक से पता नहीं है कि वो कितना नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो एक निगेटिव एस्पेक्ट आ गया कोल्ड प्रेस्ड ऑयल का कि जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो पूरी तरह से निकली नहीं है, और यदि उनको किसी विधि से निकाला जाए और हीट का उपयोग न किया जाए तो फिर ये बेहतर ऑयल के तौर पर उपलब्ध हो सकता है। दूसरी चीज़, कोल्ड प्रेस्ड ऑयल को तो आपने सिंपल मेथड से एक्सट्रैक्ट कर लिया, लेकिन जब खाना बनाएंगे तो उसमें तो टेम्परेचर बढ़ेगा और कोई, कोई फ्राइंग, फ्राई की जा रही है तेज़ तापमान में, जैसे आजकल लोगों को फ्रेंच फ्राइज़ का बहुत शौक है, फास्ट फूड का बहुत शौक है, तो जो फास्ट फूड है या जो फ्रेंच फ्राइज़ है ये सब तो अक्सर डीप फ्राई में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो जब ताज-, ज़्यादा तापमान में तेल को, जो कोल्ड प्रेस्ड ऑयल है उनको भी इस्तेमाल करेंगे तो वो भी Refined Oil की तरह से उनके भी जो केमिकल बॉन्ड्स हैं, जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं, वो नष्ट हो जाएंगे और वो एक ख़राब तेल की तरह बिहेव करने लगेगा, जो कि तेल अच्छा था, जो अच्छा तेल था हाई टेम्परेचर में वो ख़राब तेल की भूमिका में आने लगता है। तो अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण चीज़ ये आता है कि तेल का स्मोक पॉइंट, तो स्मोक पॉइंट को ऐसे सिंपल वर्ड्स में ऐसे समझेंगे कि जो तेल का प्राइमरी कैरेक्टर था वो कितने टेम्परेचर तक इंटैक्ट रहता है, मतलब तेल खराब तत्वों में, ट्रांस फैटी एसिड में कितने टेम्परेचर पे जाके बदलता है। तो फिर उससे ये तय हो पाएगा कि कितने तापमान तक फ्राई किया जाए तो ये तेल खराब नहीं होगा। तो कुछ तेल जो है वो ज़्यादा तापमान को भी सह करके नहीं खराब होते हैं, कुछ तेल जो होते हैं कम तापमान पर भी उनके बॉन्ड्स ब्रेक होने लगते हैं, हाइड्रोजनेशन होने लगता है, तो वो ट्रांस फैटी एसिड और ख़राब तत्व जनरेट होने लगते हैं। जैसे सिंपल कोकोनट ऑयल है, तो यदि इसको डीप फ्राई के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है तो ये ईजिली ब्रेक होने लगता है, लगभग 160-170 डिग्री टेम्परेचर पे इसकी क्वालिटी चेंज होने लगती है और ये ख़राब तेल की भूमिका में आने लगता है। मतलब कि डीप फ्राई के लिए आप कोकोनट ऑयल नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि रिफाइंड कोकोनट ऑयल यूज़ करते हैं, नारियल का तेल, तो उस कंडीशन में थोड़ा सा और ज़्यादा तापमान को सह लेगा। कोकोनट ऑयल जो 170 डिग्री पर ख़राब हो रहा था वो अब 220 डिग्री तक सह लेता है। लेकिन यदि मोटा मोटा समझें, ऊपर ऊपर से समझें, तो रिफाइनिंग, जो, जो फ्राइंग वाला प्रोसेस था उस प्रोसेस के लिए आप कोकोनट ऑयल को अवॉइड करेंगे।
तो कौन से तेल हमारे पास उपलब्ध हैं ऑप्शन में? तो जो Refined Oil हैं, जिनको हम खराब मान रहे थे नॉर्मल खाना बनाने के लिए, वो Refined Oil अब यहाँ पर बढ़िया साबित होने लगेंगे कि जितने भी रिफाइंड ऑयल्स हैं वो साधारणतः ज़्यादा तापमान को सह लेते हैं जो अनरिफाइंड ऑयल है उनकी तुलना में। जो Refined Oil हैं वो ज़्यादा तापमान को सह लेते हैं। तो Refined Oil में जो खराब तत्व हैं ज़्यादा तापमान में वो डेवलप नहीं हो पाएंगे। तो Refined Oil को इस्तेमाल किया जा सकता है यदि आपको डीप फ्राई करना हो तो। नेक्स्ट चीज, कुछ तेल ऐसे मौजूद हैं नेचुरल कंडीशन में भी जो ज़्यादा तापमान को सह सकते हैं, जैसे कि सरसों का तेल। सरसों का तेल का स्मोक पॉइंट 270 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो ये ज़्यादा तेज, जो कि हमारे यहाँ अपने इंडियन सेटअप में क्या है कि पकौड़े उकौड़े खाने का भी काफ़ी ज़्यादा प्रचलन है कि पकौड़े खाना और भी चीज़ें, नॉर्मल खाना भी बनाने में भी खूब फ्राई किया जाता है। तो सरसों का तेल इस मामले में बेहतर है क्योंकि उसका स्मोक पॉइंट हाई है और हाई टेम्परेचर पर भी वो जो फायदे वाले कंपोनेंट थे वो डीनेचर नहीं हुए, खराब नहीं हुए। इसी तरह से घी, अब घी के साथ क्या प्रॉब्लम है? घी के साथ प्रॉब्लम ये है कि इसके अंदर सैचुरेटेड फैटी एसिड ज़्यादा होता है, तो उस तरह से ये स्वास्थ्य के लिए खराब है। लेकिन इसका जो स्मोक पॉइंट है वो ज़्यादा है, मतलब ज़्यादा तापमान पे ये खराब तत्वों में कन्वर्ट नहीं होता है, तो इस मामले में ये फायदेमंद है। तो मतलब जब फ्राई करना हो तो वहाँ पर घी एक विकल्प के तौर पर निकलता है, बाकी तेल अब वो आउट हो गए, लेकिन घी एक अच्छे ऑप्शन के तौर पर निकलेगा। तो जब डीप फ्राई करना हो तो उस कंडीशन में हमारे पास क्या ऑप्शन बचा? घी बचा, सरसों का तेल बचा और जो Refined Oil है वो बचे। बाकी जो तेल है, जो सोयाबीन ऑयल है, सनफ्लावर ऑयल है, सैफ्लावर ऑयल है, ये अधिकांश इसमें से बीच वाली कैटेगरी में आते हैं। लेकिन अभी सोशल साइट्स पे बहुत हेवी एडवर्टाइजमेंट है कि राइस ब्रान ऑयल खाइए, सोयाबीन ऑयल खाइए, इसी तरह से सनफ्लावर ऑयल खाइए, सैफ्लावर ऑयल खाइए, ये सब बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट है तमाम तरह की कंपनियों के द्वारा, और Refined Oil को भी वो एडवर्टाइज कर रहे हैं। लेकिन ये जो तेल हैं, अधिकांश तेल ये मध्यम कैटेगरी में आते हैं और इनके भी जो रिफाइंड वर्जन है वो खराब वर्जन है, जो अनरिफाइंड वर्जन है वो अच्छे वर्जन है। लेकिन यदि अनरिफाइंड को हाई टेम्परेचर पे आप भेजेंगे तो वो फिर से खराब में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब काफ़ी ज़्यादा डाटा बताने से कन्फ्यूजन पैदा हो गया होगा कि कौन सा तेल अब इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि एक तेल नॉर्मल कंडीशन पे फ़ायदेमंद है और जब हीट किए तो वो ख़राब हो गया। तो ऐसी कंडीशन में सरसों का तेल एक अच्छे ऑप्शन के तौर पर इमर्ज होता है। अब सरसों के तेल में के साथ क्या प्रॉब्लम है? सरसों के तेल में हाई एरुसिक एसिड कंपोनेंट पाया जाता है, एक, एक रासायनिक तत्व है जो सरसों के तेल में ज़्यादा पाया जाता है। तो एक रिसर्च में पता गया, जिस जो रिसर्च चूहों पे की गई थी, तो उस रिसर्च में ये पता चला कि एरुसिक एसिड हार्ट को डैमेज कर रहा है। अब फिर से देखिए कैसी चीज़ें चेंज हो रही हैं। तो काफ़ी कंट्रीज में सरसों का तेल उस रिसर्च के आधार पर बैन कर दिया गया। लेकिन फिर कुछ रिसर्च इमर्ज हुए कि एरुसिक एसिड ह्यूमंस के लिए डैमेजिंग नहीं है। मतलब जिस चीज़ को खतरनाक मान करके बैन कर दिया गया वेस्टर्न कंट्रीज में, यूएसए में, यूरोपियन कंट्रीज में, फिर पता चलता है कि नहीं, वो चीज़ खराब नहीं है, वो इंडियंस ह्यूमंस के हार्ट के लिए वो खराब कंपोनेंट नहीं है। तो अब उसको फिर से एडवोकेट किया जाने लगा। तो विज्ञान के साथ एक अच्छी चीज़ ये है कि ये फैक्ट्स पे बात करता है, रिसर्च पे बात करता है। और विज्ञान जो होता है वो विनम्र होता है। जब कुछ अच्छे रिसर्च आते हैं, पुराने तथ्यों को काटते हैं, तो उन्हें विज्ञान विनम्रता से उस चीज़ को स्वीकार कर लेता है। जबकि ये बात धर्म के साथ लागू नहीं होती है। धर्म जो चीज़ बोलता है उसी पर अडिग रहता है, उसी पर चाहे मार काट हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन विज्ञान के साथ ये अच्छी चीज़ है कि वो झुक जाता है, वो तथ्यों के सामने झुक जाता है, अपनी गलती को स्वीकार कर लेता है। तो जो हम लोग अभी कंक्लूजन, निष्कर्ष निकाल रहे हैं, जो अभी उपलब्ध एविडेंस हैं, उनके आधार पर हम लोग बोल रहे हैं। कल यदि कोई ऐसे रिसर्च आए जो फिर से बोलने लगे कि सरसों का तेल खराब है, तो फिर से हमें अपनी चीज़ों को मॉडिफाई करना होगा। हम लोग इसी चीज़ पे नहीं टिके रहेंगे कि नहीं नहीं अब सरसों का तेल हमने मान लिया बढ़िया तो मान लिया बढ़िया। अब जैसे एक रिसर्च जो है इसमें एस सी मनचंदा ने शेयर किया है, तो इसमें जैसे आप देखेंगे तो इसमें जो इन्होंने वनस्पति जो तेल है उसको सबसे ज़्यादा ख़राब माना है। वनस्पति तेल को क्यों ख़राब माना है? क्योंकि इसमें 53% आपका ट्रांस फैटी एसिड होता है, जो कि स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब होता है। घी में 2% होता है, लेकिन घी के साथ अच्छी चीज़ क्या हुई कि हायर ज़्यादा तापमान पर ये ख़राब नहीं होता है, इसके जो ओरिजिनल कैरेक्टर है वो चेंज नहीं होता है, तो हार्मफुल तत्वों में नहीं निकलता है। अब ओलिव ऑयल के बारे में बात किया जाता है तो ओलिव ऑयल के साथ अच्छी चीज़ ये है कि इसके अंदर मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। अब जो हमारे स्टडीज़, जो हमारे पास रिसर्च स्टडीज़ उपलब्ध हैं, तो उसके आधार पर जो सबसे ज़्यादा रिस्क पाया गया वो ट्रांस फैटी एसिड के द्वारा पाया गया, तो इससे मृत्यु दर भी ज़्यादा पाया गया। और भी जो दूसरी बीमारियां हैं जैसे क्रोनिक डिजीजेज, जैसे कि अल्जाइमर डिजीज़, कैंसर, डायबिटीज़, मोटापा, इन्फ्लेमेशन, बॉडी में डिप्रेशन, ये सब भी ज़्यादा पाया गया था जिन तेल में ट्रांस फैटी एसिड ज़्यादा पाया जाता है। उसी तरह से जो ओलिव ऑयल है उसके साथ एक ख़राब चीज़ ये पाया गया था कि जो पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है उसका रेशियो अच्छा नहीं है, तो इन्होंने ये कंक्लूजन निकाला है कि इंडियन सेटिंग के लिए ओलिव ऑयल बहुत अच्छा तेल नहीं है। ओवरऑल एज कंक्लूजन के तौर पर जो इन्होंने इस रिसर्च में निकाला है कि mustard ऑयल एक बेटर ऑप्शन है, स्पेशली डीप फ्राइंग की कंडीशन में, और जो बाकी तेल हैं उन्हें भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं जैसे सनफ्लावर ऑयल, सोयाबीन ऑयल, लेकिन उन्हें हाई टेम्परेचर पर उनकी स्टेबिलिटी लूज होती जाती है, तो इसलिए वो बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं है।
तो अंतिम निष्कर्ष के तौर पर ये निकला कि आप कोशिश करें कि कोल्ड प्रेस्ड ऑयल यूज़ करें रेगुलर खाना के लिए, रेगुलर सब्जी बनाने के लिए, सलाद में डालने के लिए। कोल्ड प्रेस्ड ऑयल में आप अपने स्वाद के अनुसार चूज कर सकते हैं। सनफ्लावर ऑयल यूज़ कर सकते हैं, सोयाबीन ऑयल यूज़ कर सकते हैं, सरसों का तेल यूज़ कर सकते हैं, ओलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं। लेकिन साधारण कंडीशन में जो वनस्पति है उसको कोशिश करें अवॉइड करने का। घी जो कि अपने देश में काफ़ी ज़्यादा अच्छा माना जाता है, लोग बोलते हैं कि एकदम देसी घी है, अपने घर के गाय से बनाए हैं, अपने घर के भैंस से बनाए हैं, तो उसको भी कोशिश करें कि अवॉइड करें। और जब भी फ्राई करना हो तो उस कंडीशन में आप mustard ऑयल को यूज़ कर सकते हैं, घी को इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये दोनों ना उपलब्ध हों तो उस कंडीशन में Refined Oil को इस्तेमाल में लाया जा सकता है। लेकिन एक महत्वपूर्ण चीज़ जो इस डिस्कशन में छूट गई कि जो भी तेल है वो तेल है तो वो तेल ही, तो इस वजह से तेल का ओवरऑल कंजम्पशन, तेल का जो उपयोग है वो उसकी मात्रा आपको अपने खाने में कम ही रखनी है। जैसे कितना भी अच्छा तेल हो लेकिन उसको ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो वो आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। Thank you.